में एक नया टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है resolving power of optical instrument. So सबसे पहले हम टॉपिक के हेडिंग के ऊपर अपना ध्यान का केंद्रित करते हैं। Resolving पावर क्या होती है? Resolving पावर होता है कि एक ऐसी एक इंस्ट्रूमेंट की, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की एबिलिटी जिससे वो चीज़ों को साफ साफ दिखाता है आपको। आप किसी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से दूर की चीज़ों को देखते हैं, नज़दीक की चीज़ों को देखते हैं, तो यदि आपको चीज़ें बिल्कुल साफ साफ दिखती हैं, साफ साफ देखने का मतलब है कि जैसे आप दूर से फॉर एग्जांपल एक पेड़ को देख रहे हैं और यदि आप पेड़ को देख रहे हैं तो पेड़ का स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, उसके पत्तों को नहीं गिन सकते। यदि इंस्ट्रूमेंट की ऑप्टिकल जो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की resolving पावर ज़्यादा तो आप पत्तों को भी गिन लेंगे। यदि आप पत्तों को गिन पा रहे हैं पर आप उसके ऊपर जो लाइनें होती हैं, छोटी छोटी शिराएँ बनी होती हैं, उनको आप नहीं गिन पाते तो तो उसकी resolving पावर कम है। यदि आप ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की resolving पावर को बढ़ा देते हैं तो आप पत्तों के ऊपर जो लाइनें होती हैं उसको भी पढ़ लेंगे। तो resolving पावर का मतलब क्या हुआ है कि कैसे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की वो पावर जिससे एक वो ऑब्जेक्ट के स्मॉल डिटेल्स तक आप जा सकते हैं। तो इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी जिसको हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात आएगी एंगुलर रेजोल्यूशन क्या होता है। एक एंगुलर रेजोल्यूशन का मतलब क्या होता है? एंगुलर रेजोल्यूशन जो है एक ability of the image forming device. Angular resolution is the ability of the image forming device. एक ऐसा डिवाइस जो इमेज आपको दिखाता है, जैसे वो सच एज एक ऑप्टिकल हो सकता है, रेडियो telescope हो सकता है, माइक्रोस्कोप से आप चीज़ों को देखते हैं, कैमरा से चीज़ों को देखते हैं, आँखों से देखते हैं, जिससे आप एक ऑब्जेक्ट के स्मॉल डिटेल्स को आ, देख लेते हैं, माने छोटे साइज तक आप चीज़ों को देख लेते हैं, उसको हम एंगुलर रेजोल्यूशन बोलते हैं। Thereby making it a major determinant of the image resolution. तो एक इमेज को साफ करके दिखाने के लिए एंगुलर रेजोल्यूशन की बहुत ज़रूरत होती है। A optical instrument should have a good angular resolution. एक कॉन्सेप्ट आपको और जानने की ज़रूरत है इस टेक्स्ट को पढ़ने से पहले कि एब्रेशन क्या होता है। एब्रेशन को हम कुछ इस तरीके से जानते हैं। Aberration in optical system such as lens हो या फिर कर्व्ड मिरर्स हो, हम चीज़ों को देखने के लिए लेंसेज या मिरर्स का इस्तेमाल करते हैं। तो जब लेंस या मिरर से लाइट जो है वो डेविएट करती है और उसके बाद इमेज बनाती है, यदि एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट यदि एब्रेशन से फ्री होता है तो सो उसका जो इमेज होता है वो क्लियर बनता है। And if it possesses the aberration then the image found will be blurred in nature, right. तो हम अब resolving power of optical instrument के कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हैं, उसके बैकग्राउंड के बारे में आपसे बात करते हैं। देखिए, हम सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं telescope का। ये जो डायग्राम है ये telescope का है। This is the diagram of telescope, is an optical instrument, right. Telescope में क्या होता है, एक ऑब्जेक्टिव लेंस होता है जो साइज में बड़ा होता है। इसका आंसर हम इस वीडियो के एंड में देंगे।
जो telescope में जो ऑब्जेक्ट की ओर लेंस होता है कॉन्वेक्स लेंस, उसको ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं, और जो आपकी आँख के नज़दीक होता है उसको हम आई लेंस बोलते हैं। जब दूर से आप चीज़ों को देखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप स्टार को देख रहे हैं, okay, you are just watching the stars in the sky, what will happen then? A parallel of ray of light जो है वो आएगी और कॉन्वेक्स लेंस के ऊपर टकराएगी और उसका जो इमेज है वो उसके सेकंड फोकल प्लेन के ऊपर बनेगा, ऑब्जेक्टिव लेंस के सेकंड फोकल प्लेन के ऊपर उसका इमेज बनेगा। अब ये जो इमेज, अ, सेकंड फोकल प्लेन के ऊपर बनेगा, ये डिपेंड करेगा कि जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसकी रिजॉल्विंग पावर कितनी है, उसकी जो एंगुलर रेजोल्यूशन है वो कितना है। It depends upon the angular resolution of, angular resolution of objective lens. Okay, अब इसके बाद आप देखिए ये जो यहाँ इमेज बनेगा, ये इमेज जो है वो आई लेंस के लिए ऑब्जेक्ट बन जाएगा, पर जो आई लेंस क्या करता है वो सिर्फ उस इमेज को मैग्नीफाई करता है पर उसके रेजोल्यूशन को नहीं बढ़ाता। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको इसको उदाहरण से समझाता हूँ। आप यदि दूर किसी पहाड़ के ऊपर एक पेड़ को देख रहे हैं और उस पेड़ के ऊपर, पेड़ को देखने के बाद उसके आप पत्ते आपको नजर आ रहे हैं, आप पत्तों को गिन पा रहे हैं, राइट। अब यदि आपका इमेज यहाँ बनेगा तो इस इमेज में आप पत्तों को गिन पाएँगे। अब ये क्या करेगा, जो आई लेंस होगा वो इन पत्तों के साइज को तो बड़ा कर देगा पर उसके बाद उसकी रेजोल्यूशन को नहीं बढ़ा पाएगा। This is what I would like to say कि जो एक telescope में ऑब्जेक्टिव लेंस का जो, आ, मकसद क्या होता है, रिजॉल्विंग, आ, रिजॉल्विंग एबिलिटी को कंट्रोल करना, और जो आई लेंस का मतलब होता है उसको मैग्नीफाई करना, इमेज को मैग्नीफाई करके दिखाना, right. Power of optical instrument को समझने के लिए हमें एक कॉन्सेप्ट को जानना पड़ेगा जिसके बेस के ऊपर हम उसको बड़ी आसानी से समझ लेंगे कि देखिए ये हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है diffraction at a single slit, right. So यहाँ हम देखते हैं कि जब एक, एक पैरेलल बीम ऑफ लाइट जो एक प्लेन वेवफ्रंट हम कह सकते हैं वो एक स्लिट के अपर्चर ए बी के ऊपर टकराता है तो उसके जो सब पॉइंट हैं इसके ऊपर वो सोर्स ऑफ सेकेंडरी वेवलेट बनते हैं और वो आ, आ, जैसे एक वेव क्रिएट करेंगे, they they will create a wave. और यदि मान लो यहाँ डिफ्रैक्शन नहीं होता तो आप एक लेंस एल टू की हेल्प से ये जो, आ, जो three, uh, uh, rays those are emerging out from point A, C and B, they will, they will, uh, uh, focus at, uh, at the second focal plane, uh, on the, on the screen. Uh, but you know that, uh, कि जब, uh, एक, एक, एक ray of light, parallel beam of light इस अपर्चर से गुजरती है तो वो डिफ्रैक्ट होती है और वो उसका जो फर्स्ट मिनिमा है वो पॉइंट पी के ऊपर बनेगा जब पाथ डिफरेंस जो है ए साइन थीटा जो है, when a sin theta is equal to lambda, right? अब ये जो डिफ्रैक्शन स्प्रेड होता है, जो लीनियर स्प्रेड होता है, इसमें हम जो ऑब्जर्व करते हैं कि जो लीनियर स्प्रेड इसमें है Linear spread that is x. Okay, this linear spread वो किस तरीके का कॉन्सेप्ट यहाँ इस्तेमाल होगा, ये देखिए जो लीनियर स्प्रेड को यदि आपने निकालना है तो उसी तरीके से होगा कि ये देखिए ये आपका हो गया एक सर्कल और उसमें ये हो गई radii and this is the centre O A B. मैंने इसको बार बार डिस्कस किया है, पर यदि आप अपना वीडियो डायरेक्ट देख रहे हैं तो आपको ये आसानी रहेगी। Here theta is equal to S upon R. So this part here in this picture, it will it will serves as a linear spread. Okay, linear spread. So this linear spread, this is equal to R time theta. So मैं यहाँ लिखूंगा कि जो linear spread होगा, जो स्क्रीन के ऊपर डिफ्रैक्शन पैटर्न आपको फैला हुआ दिखेगा, वो क्या होना चाहिए? वो होना चाहिए R, and this is equal to D into theta, and this theta is equal to, this theta is equal to, if wavelength is very much less than the, uh, the aperture, then sine theta is approximately equal to theta, and from this equation you can write this theta is equal to lambda by a. This is what the concept we will use over here. So linear spread जो है, linear spread यहाँ कितना होगा? Linear spread यहाँ होगा d lambda by a. अब हम यहाँ इमेजिन करते हैं, अज्यूम करते हैं कि ये जो d है ये the distance between the aperture and the screen है, और अब आप इसके आगे कॉन्वेक्स लेंस रखते हैं। यदि ये d है, if is this d is approximately equal to the focal length of the convex lens, तो लीनियर स्प्रेड क्या हो जाना चाहिए? लीनियर स्प्रेड क्या हो जाना चाहिए? सो, जो लीनियर स्प्रेड होगा then it is F lambda by A. इस कॉन्सेप्ट का हम वहां इस्तेमाल करेंगे, पर आप एक बात ध्यान से यहां देखेंगे कि जो d है this is not exactly equal to F, इसका मतलब इसमें कोई एरर रहेगा। इसके लिए इसको एरर को रिमूव करने के लिए हम किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करेंगे और इसको एक्यूरेट कर लेंगे, right. So this is the concept we will use uh, to find the resolving power of an optical instrument, right?
Of uh, optical instrument, uh, we will keep on discussing now on the basis of the same concept. हम कंसिडर करते हैं कि एक parallel beam of light is falling on a convex lens. एक पैरेलल बीम ऑफ लाइट जो है वो कॉन्वेक्स लेंस के ऊपर पड़ती है, और if the lens is well corrected for aberration, as I have discussed aberration with you, geometrical optics tells us that the beam will get focused to a point. यदि आपका जो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है वो एब्रेशन से फ्री है तो वो जो आपकी जो पैरेलल बीम ऑफ लाइट है वो लेंस से गुजरने के बाद एक पॉइंट के ऊपर जाकर फोकस हो जानी चाहिए, पर एक्चुअली ऐसा होता नहीं है। होता यूँ है कि however because of diffraction of light, because of the diffraction की वजह से क्या होता है, वो कुछ स्प्रेड हो जाता है उसमें। It face the angular spread और I can say the linear spread, angular spread around the, uh, slit और around the aperture, and, uh, the linear spread is on the screen. So now instead of focusing, uh, uh, instead of getting focus to a point, एक पॉइंट के ऊपर फोकस होने की जगह वो क्या करती है, थोड़ा स्प्रेड कर जाती है, एक छोटा एक एरिया बना लेती है। ओके, सो हम आपको बताने की कोशिश करेंगे अभी। In this case the effect due to the diffraction will be taken into account. इसलिए हम क्या करते हैं, डिफ्रैक्शन इफेक्ट को कंसिडर करते हैं resolving power of optical instrument को समझने के लिए। सो बाय कंसिडरिंग हम क्या करते हैं, एक प्लेन वेव, एक प्लेन वेव को कंसिडर करते हैं। We will consider a plane wave and that is incident on the circular aperture. इस बात का आपने ध्यान देना है, it is incident on the circular aperture and, uh, and it's followed by the convex lens. और एक सर्कुलर अपर्चर के बाहर एक कॉन्वेक्स लेंस लगा होता है, जैसे आप इस फिगर 10.19 में देख सकते हैं, एनसीईआरटी की डायग्राम है। यहाँ इस अपर्चर के ऊपर जो है वो पैरेलल बीम ऑफ लाइट जो है वो फोकस होती है। I will try to draw the diagram. अब आप देखिए यहाँ कि आपके पास कुछ सिचुएशन इस तरीके की है, एक पैरेलल बीम ऑफ लाइट जो है कुछ इस तरीके से आती है, इस तरीके से आप इसको कंसिडर कर सकते हैं, और वो जो है वो एक सर्कुलर अपर्चर के ऊपर पड़ती है। I mean I will, I would like to draw the circular aperture. वो एक सर्कुलर अपर्चर के ऊपर पड़ती है and this circular aperture is of this kind. It will fall on this circular aperture. पहले हमारे पास जो है वो रेक्टेंगुलर अपर्चर था, एक सिंगल स्लिट के केस में हम एक रेक्टेंगुलर अपर्चर को देखते हैं। Now we have the circular aperture. इस तरीके से एक सर्कुलर अपर्चर के ऊपर पड़ती है और इसके साथ ही आ, इसके साथ ही आप एक कॉन्वेक्स लेंस लगा देते हैं। It is followed by a convex lens. Okay, it is followed by a convex lens. Then it should fall on the, अब इसको क्या होना चाहिए कि ये एक जब ये इसके फोकल प्लेन पर पड़ेगी, second focal plane of this lens और convex lens, then it will fall on the, then it will fall on the screen. और इसको एक पॉइंट के ऊपर फोकस होना चाहिए। हम ये जानते हैं कि when a parallel ray of light, uh, will go parallel to the principal axis and then it will strike on the convex lens, it will then pass through the focus, right? So इस कॉन्सेप्ट का हम यहाँ इस्तेमाल करते हैं। अब आप यहाँ देखिए कि ये जो पैरेलल रे ऑफ लाइट है, यहाँ से ये you can see out here the ray of light will go like this, okay, and this ray of light Now this ray of light will go like this. It will strike at this point. This ray of light will strike at this point. अब सवाल ये है कि instead of focusing on a point O, यदि एक पॉइंट के ऊपर फोकस करने की जगह से because of the diffraction of light it will create a circular area और सर्टेन एरिया, यहाँ एक सर्कुलर एरिया बनता है। This is a point to be noted down. देखिए यहाँ एक ऐसा स्पॉट बन जाता है और उस अपने स्पॉट की कुछ एक पर्टिकुलर रेडियस होती है। Okay, so this is what is seen over here. Okay, so this is all because of the diffraction effect of light. So यहाँ देखिए, analysis of the corresponding diffraction pattern is quite involved. However, in principle it is similar to the analysis carried out to obtain the single slit diffraction. ये सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन की तरह ही है स्ट्रिक्टली, और क्योंकि वहाँ जो है वो जो स्लिट होती है वो रेक्टेंगुलर इन शेप होती है, और इस केस में जो आपका जो स्लिट है वो सर्कुलर होल की तरह है, और उससे जो लाइट निकलेगी वो अपने I mean circular reason में डायफ्रैक्ट होगी, and it will create a, a circular part here on the screen, right? So taking into account the effect of diffraction, अब हम diffraction effect को consider करेंगे, and the pattern of the focal plane would consist of a central bright range rings. अब हमारे पास स्क्रीन के ऊपर क्या होगा, एक central bright regions होगा, और it is followed by the by then dark regions, because minima will be created at a length of, uh, lambda by a and, and, and the bright rings then. Minima and maximum will be observed over there. So you can see it here. Uh, यदि मान लो यहाँ एक पैरेलल बीम ऑफ लाइट जो है वो यहाँ पड़ती है, तो ये सर्कुलर रिंग आपको सेंटर में नजर आएगा। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं यहाँ भी इस डायग्राम को बनाने की कोशिश करता हूँ कि यदि आपके पास फॉर एग्जांपल, uh, यहाँ से ऐसे करके एक, एक बीम ऑफ लाइट जो है वो ऐसे यहाँ फॉल करती है, then, uh, it should focus at a point, एक पॉइंट के ऊपर फोकस करना चाहिए इसको यहाँ, okay, but instead of focusing at a point it will form a certain ring. इस तरीके का एक रिंग बना देती है जिसकी ये रेडियस होगी। So it will have the bright and dark rings. So it will, it is because of the diffraction of light. So this is the ring. This is the ring you can see. You will find a, a certain ring at the center.
Okay, so this is what is shown uh, uh, over here. और ये जो है वो वो dark, it's first minima that is observed at length of lambda by a and angular spread you can see over here. So so as we have studied in case of the diffraction pattern, हमने डिफ्रैक्शन पैटर्न में ये पढ़ा है, अब आप बार बार उसको डायग्राम को बनाने की ज़रूरत नहीं है कि सेंटर से जो एंगुलर स्प्रेड होता है, this angular spread on the screen is is the position of first minima. This angular spread theta is equal to lambda by a and this part is x, right? So now if we consider that if this distance is nearly the focal length, वैसे ये d होता है और d is, if you can consider that it is nearly the focal length of, of the convex lens, what will happen then? तो आप सर्कल का जो property theta is equal to s upon r and then s is equal to this f time this theta is the lambda by a. So this is what the linear spread x, x is equal to f time lambda by a. So here the role of x is played by this radius r0. R0 is equal to f lambda by a. But आप यहाँ देख लीजिए कि ये जो यहाँ से हम लेंगे कि जो आपका जो लेंस है वो इस पॉइंट के ऊपर सिचुएटेड है, this part is f, okay, but this part is d. So d is d is little greater than f, it's approximately equal to f, not exactly equal to f. So uh, in order to compensate this term, I can write it here that this is equal to, uh, it is not exactly equal to lambda f f f lambda by a, but it is uh, it is uh, it is a little bit more than this. It is 1.22, this is 1.22 lambda f divided by 2a. Okay, so this is the reason, because uh, d is not equal to f. So this is further equal to, this is further equal to, you can write that कि जो ये स्पॉट बनेगा यहाँ, आप आप ये देख रहे हैं, ये जो स्पॉट बनेगा, इस स्पॉट का जो रेडियस होगा ये कितना फैलेगा, स्प्रेड है ये। This is basically the spread on the on the screen. So जो हम x पहले कैलकुलेट कर रहे थे, so this x in case of uh, the rectangular aperture, uh, and and now it is in, in circular aperture it is equal to r0. So this spread is equal to 1.22 lambda f by a. So uh, you can write now, आप दो के साथ इसको काट दीजिए, आपके पास आ जाएगा 0.61 0.61. So you can write over here this spread on the on the screen, which is circular in nature. Uh, this is 0.61 lambda f by a. Okay, so this is very interesting part uh, for the optical instrument. अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है? सवाल ये है कि अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो इसमें जो आप देख लीजिए पैरामीटर जो इसमें इन्वॉल्व है, जो आर ज़ीरो है, ये तो radius of this circular area है, क्योंकि स्पॉट की बनना तो यहाँ स्पॉट चाहिए, बट डिफ्रैक्शन की वजह से स्पॉट ना बन के ये स्प्रेड हो जाता है, it spread to a certain extent uh, due to diffraction pattern. So here the parameter involved in the radius of this uh, this finite area, lambda is the lambda is the wavelength of light used, and f is the uh, focal length of the convex lens, and a 2a 2a here 2a is the diameter of is the diameter of convex lens. Okay, uh, क्योंकि आप telescope में देखें तो कॉन्वेक्स लेंस का ही हम वहाँ इस्तेमाल करते हैं। हम एक एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल यदि हम वेवलेंथ ऑफ लाइट जो है वो इस रेंज की इस्तेमाल करते हैं, this one micrometer, and the focal length of the convex lens is considered to be nearly 20 centimeter, and uh, and and the the A is uh, A is nearly 5 centimeter. तो हम ये देखेंगे कि जो सर्कुलर स्प्रेड हमारे पास होगा उसका जो रेडियस होगा वो लगभग, यदि हम सॉल्व करें इसको, हम 0.61 cross zero point five micro means ten to minus six, and uh, uh, focal length is uh, 20 cross 10 to the power minus 2 divided by this A is uh, 5 cross 10 to the minus 2. और यदि हम इस पार्ट को सॉल्व करते हैं, हम ये पाते हैं कि जो ये radius of this circular spread is 1.2 micrometer, और ये जो स्प्रेड है वो इतना ज़्यादा नहीं है, it is nearly equal to the spot. So हमें मानते हैं कि the size of the spot is very small. अब ये स्पॉट का साइज बहुत थोड़ा है, but it's plays very important role in determining the limit of resolution. ये स्पॉट का साइज बहुत थोड़ा है, पर ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा जब हमने ऑप्टिकल uh, इंस्ट्रूमेंट की resolving पावर को डिटरमिन करना है, then it will plays a very crucial role. Like telescope हो गया, माइक्रोस्कोप हो गया। जैसे फॉर एग्जांपल कि आप दो स्टार्स को uh, बिल्कुल अलग अलग देखना चाहते हैं, सेपरेट देखना चाहते हैं, you will try to see these are just resolve. तो जो एफ डेल्टा थीटा का वैल्यू होगा, आप देखें कि जो एफ डेल्टा थीटा का वैल्यू क्या है, वो स्प्रेड है। I have explained it again and again. F delta theta, जो एफ डेल्टा थीटा का जो वैल्यू होगा वो this is equal to this spread, and this is approximately equal to R zero, and it is equal to zero point six one F lambda by A. तो यहाँ एफ के साथ एफ कैंसिल हो जाएगा। हमें कह देंगे कि जो एंगुलर स्प्रेड होगा वो हो जाएगा, this is equal to R zero and you can write it as zero point six one lambda by A. Okay, so अब देखिए कि ये जो एंगुलर स्प्रेड है जितना वो फैलेगा कम, उतना ही ज़्यादा आपको साफ दिखेगा। ये आपको समझना है यहाँ से कि जितना डेल्टा थीटा की वैल्यू कम होगी वो फैलेगा, फटेगा, जैसे स्प्रेड उसका कम होगा तो उतना आपको शार्प दिखेगा, चीज़ें आपको साफ-साफ दिखेंगी। तो उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो ए का वैल्यू है वो ज़्यादा होना चाहिए। ए का वैल्यू ज़्यादा होने का मतलब क्या है, टू ए ज़्यादा होना चाहिए। टू ए ज़्यादा होने का मतलब क्या है कि जो आपका, आ, telescope का ऑब्जेक्टिव लेंस है उसका डायमीटर ज़्यादा होना चाहिए। यही रीज़न है कि जो telescope में जिससे हमने स्टार्स को, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स को देखना होता है, उसका जो साइज़ होता है उसको हम बड़ा रखते हैं। ये देखिए, इसको मैं ऐसे लिखूं कि ये आ गया 1.22 lambda divided by D, two A diameter की जगह मैं इसको डी लिख देता हूँ, <coughs> टू ए, इसको मैं लिखूँ 1.22 लैम्डा बाई डी। तो जितना <coughs> telescope का डायमीटर ज़्यादा होगा उतना उसका स्प्रेड कम होगा, जितना स्प्रेड कम होगा उतनी ही चीज़ें आपको साफ-साफ दिखेंगी। आप उनको, माइक्रो लेवल के ऊपर, आप उनको, आ, आ, I mean, I can, you can have the micro details of this, uh, object जिसको आप देख रहे हैं। Okay, so this is all about the resolving power of optical instrument in case of telescope. Okay, uh, हमने जो पढ़ा उसको अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। ये with the help of example number 10.6 हम एक अज्यूम करते हैं कि, uh, लाइट ऑफ वेवलेंथ, uh, लैम्डा, जो आप वेवलेंथ ऑफ लाइट जो है वो है 6000 ऑंगस्ट्रॉम। सो जो गिवन पैरामीटर है उसको कुछ हम इस तरीके से लिखते हैं। The solution of the problem is, solution आपके पास ये होगा कि जो गिवन पैरामीटर है, wavelength lambda is equal to 6000 angstrom, right? So you can write it like that, 6 cross 10 to the power 3, uh, 1 angstrom is 10 to the power minus 10 meter, and, uh, you can convert it in SI units like this, 6 cross 10 to the power minus 7 meter, right? It is coming from the star. And what is the, uh, limit of resolution? So you have to find delta theta, uh, it's unknown parameter, and the objective of the diameter, objective of the diameter 2a, that is equal to d, it is equal to 100 inch. Okay, so using, using 1 inch is equal to 2.54 centimeter. Okay, put it here, diameter is equal to 100 into 1 inch की जगह आप लिख सकते हैं 2.54 centimeter, So this is equal to 254 centimeter. This is the diameter, and just further could be written as 254 cross 10 to the power minus 2 meter. Okay, so now we have to use uh, uh, the formula to find the limit of resolution. This is delta theta is equal to 1.22 uh, lambda by the diameter of the telescope. Okay, so this is uh, 1.22, and uh, the wavelength of light is now 6 cross uh, uh, 10 to the power minus 7 divided by divided by this is uh, 254 cross 10 to the power minus 2 meter. Okay, so this could further be written as uh, I mean uh, it is uh, 122 cross 6 cross 10 to the power minus 7 minus 2 and plus 2 divided by 254. Okay, हमने इसका डेसिमल हटा दिया, यहाँ माइनस टू ऐड कर दिया, ये माइनस टू नीचे से ऊपर जाएंगे, ये प्लस टू हो जाएंगे, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। And one twenty two cross six, one twenty two cross six, I mean you if you if you solve it, ये आप कर सकते हैं, then you will have the resolving power is 2.9 cross 10 to the power minus 7 radians. Okay, so this is the way how we can solve this numerical problem. Thank you.